असलाम आलेकुम फ्रेंड्स वेलकम तो माई यूट्यूब चेनल एलिफ डेली लाइफ उमीदे आप सब लोग खेले से होंगे आज हम बना रहे हैं बगरा एद की स्पेशल रेसिपी गौट लिवर्स यानि के कले जी यह बहुत ही मज़ेदार किसम की बनती है और हमारे गहर म अल्मोस्ट हर एद पर यह रेसिपी बनाई जाती है आए तो चलते हैं इंग्रीडियंट्स की तरफ इस पाइसी मसाला कलेजी के लिए इंग्रीडियंट्स गौट लिवर्स बक्री की कलेजी आदा किलो चार बड़े टमाटर हमें चाहिए जो के बड़े पीसे में कटिंग क स्टिक्स दो हरी लाइची इसके लावा नमक हजब जायका एक टेबल स्पून हमें चाहिए धन्या पाउडर एक टेबल स्पून लाल मिर्च मज़गी बात है कि इस कलेजी में ना तो जिंजर यूज होती है ना तो गार्लिक यूज होती है लेकिन इसमें बिल्कुल भी स्म नमक और धनिया पाउडर कलेजी में एड़ करके अच्छे से मिक्स कर ले और इसको 15 तो 30 मिनट के लिए मेरिनेट करने के लिए रखते हैं ताकि मसाले जो है वो अच्छी तरह से इसमें अब्सॉर्ब हो जाएं जी तो मेरिनेशन के बाद सबसे पहले पैन में ऑईल करम करें त्री टो फूर टैबल स्पॉन फिर इसमें दो हरी लाइची और दार्ची एड़ कर लें थोड़ा कुक होने के बाद टेमाटर एड़ कर लें और थोड़ी देर के लिए कवर कर लें ताकि टेमाटर जो है वो थोड़े गल जाएं इसके बाद हमने इसमें कलेजी एड़ कर लिए देखें इसको थोड़ देर के लिए दस मिनट के लिए आप अच्छे से बूने से इसकी स्मेल वगेरा कुछ भी नहीं रहती अब इसको कवर कर रहे हैं कवर करने के बाद इसको मीडियम या लो फलेम पर आप 20 मिनट तक कुप करें अगर आप गरेवी चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी एड़ कर सकते हैं अगर भूनी हुई कलेजी आपको पसंदे तो इसकी गरेवी को ज्यादा नहीं करें इसमें पानी वगेरा एड़ नहीं करना पड़ेगा आखिर में इसमें जीरा पाउडर एड़ करें थोड़ा सा जैसे चड़कने से इसमें खुश्बू एड़ होती है अरा देनिया हमने एड़ किया जी तो दोस्तों कलेजी जो है वो रेड़ी हो गई है यह बहुत ही अच्छी बनती है उमीद है आप लोग ज़रूर ट्राय करेंगे हमें कमेंट के दुरू बताइएगा आप लोगो यह रैसेपी कैसे लगी थैंक यू वर वाचिंग और वीडियो डू सब्स्राइब दो औ लोगो